जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ पूजा और मंत्र जाप करते समय अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आपके पास ये तीन देवी की शक्ति है कुण्डलिनी। हाँ जी दोस्तों, जिन व्यक्तियों के साथ ये तीन शक्ति साक्षात विराजमान होती है, जैसे कि कुण्डलिनी शक्ति तो आपको पता ही होगा किसे कहते हैं, और जिनको नहीं भी पता उन्हें दोबारा भी बताऊंगी। कुण्डलिनी शक्ति उसे कहते हैं जो पिछले जन्म की होती है, ठीक है। जैसे मान लो इस जन्म में आप माता काली की पूजा पाठ कर रहे हो, ठीक है, और आपके पास माता काली की कुण्डलिनी शक्ति है, और उसके बाद आप लोग पिछले जन्म में भी माता काली के भक्त थे, इसी तरह से पूजा पाठ करते थे। जो पिछले जन्म आप पूजा पाठ करते थे वो शक्ति आपको इस जन्म में भी मिली है और उसे कुण्डलिनी शक्ति कहा जाता है, ठीक है। तो अब कुछ लोग ऐसे हैं जो कि पूजा और मंत्र जाप करते हैं तो उस समय उनके साथ कुछ इस तरह की चीज़ें होने लग जाती है, जैसी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। अगर आप लोगों के साथ भी कुछ इस तरह की चीज़ें हो रही हैं तो आपके पास माता काली की और दो देवी ऐसी हैं जिनकी कुण्डलिनी शक्ति है, और ये शक्ति को आपको जागृत कैसे करना है, इससे कार्य कैसे कराना है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगी। लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो जितने भी काली माता के भक्त हैं उन भक्तों को तो कुण्डलिनी शक्ति के बारे में पता ही होगा। तो जिसके पास माता की कुण्डलिनी शक्ति होती है तो पूजा पाठ करते समय, मंत्र जाप करते समय या फिर सिद्धि साधना करते समय उस व्यक्ति के साथ कुछ इस तरह की चीज़ें होने लगती हैं जो मैं आपको अभी बताऊंगी वीडियो में। अगर यही सेम चीज़ें आप लोगों के साथ होती है पूजा पाठ मंत्र जाप करते समय तो भक्तों आपके पास माँ काली के साथ दो शक्ति और हैं देवियों की, जो कि आपको कुण्डलिनी प्राप्त है। तो चलिए भक्तों, मैं आपको बता देती हूँ कि पूजा पाठ करते समय आपके साथ क्या चीज़ें होने लगती हैं जब आपके पास तीन देवियों की शक्ति होती है। तो जैसे कि मान लो आप माता की पूजा करते हो अपने घर में, ठीक है, जोत जलाते हो, आपकी जोत में या फिर दिए में अलग-अलग के चित्र बनने लगते हैं, फूल बनने लगते हैं, त्रिशूल बनने लगता है, कभी कुछ बनने लगता है।
तो आप सोचते हैं कि ये चीज़ें हमारी जोत में या दिए में क्यों बन रही है? तो मैं आपको बता दूं, ये कोई आम बात नहीं है बनना। जिसके पास देवी की शक्ति होती है ये सिर्फ वहीं पर बनते हैं, बाकी हर किसी के पास नहीं बनते। यानी कि हर कोई पूजा करता है, हर किसी के दिए जोत में नहीं बनते, ये सिर्फ उसके में ही बनते जिसके पास शक्ति होती है कुण्डलिनी, ठीक है। अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आपके पास तीन देवियों की शक्ति है। दूसरी चीज़, जब आप पूजा करते हो अपने घर के मंदिर में, ठीक है, तो सबसे पहले आप पूरे मंदिर में गंगा जल छिड़कते हो, दिया जलाते हो। जब आप भोग प्रसाद माता को चढ़ाते हो तो भोग प्रसाद चढ़ाते समय आपका जो शरीर है वो अपने आप हिलता है, रोंगटे खड़े होते हैं अंदर से पूरे, मतलब जो हमारा पेट है वहाँ से गुलगुली सी होनी स्टार्ट होती है। इस तरीके की चीज़ें हर किसी के साथ नहीं होती, जिसके साथ शक्ति होती है, जिसके पास, उसी के साथ ये चीज़ें होने लगती हैं, जैसे मैंने अभी आपको बताई। तो अगर आपके साथ ऐसी चीज़ें हो रही हैं तो आपके साथ शक्ति है माता की। और तीसरी बात, जब आप मंत्र जाप करते हो माता के बीज मंत्रों का, तो मंत्र जाप करते समय आपको, जब आप मंत्र जप लेते हो तो आपको बहुत तेज़ नींद आने लगती है, ठीक है, और घबराहट सी होने लगती है, उल्टी आने का मन होता है आपका, लेकिन उल्टी आती नहीं है। और जब आप सो जाते हैं, घबराहट होती है तो सोने में आपको झटके लगते हैं। तो इस तरीके की चीज़ें अगर आपके साथ हो रही है तो आपके पास माँ तीन देवियों की शक्ति है और वो शक्ति आपको कुण्डलिनी प्राप्त है, ठीक है। वो आपको पूजा पाठ से प्राप्त नहीं हुई, वो आपको पिछले जन्म से जो पूजा पाठ आप करते थे वो आपको इस जन्म में भी मिली है। तो मैं आपको बता दूं वो शक्ति कौन सी है। पहली शक्ति तो है माता काली की, ठीक है। दूसरी शक्ति है माता की चौंसठ जो योगिनी है उनकी शक्ति। तीसरी शक्ति जो है वो है कामरूदेश कामाख्या की शक्ति। समझ रहे हैं आप? ये शक्तियाँ होती हैं जिस व्यक्ति के पास कुण्डलिनी, उसी के साथ ज़्यादातर ये चीज़ें होने लगती हैं। सपने में भी उसको गलत गलत सपने दिखते, कभी सही दिखते, कभी गलत दिखते, कभी संभोग संभोग के जो सपने होते हैं वो ज़्यादातर दिखाई देते हैं जो भक्ति पूजा पाठ करते, क्योंकि यूं ही दिखते हैं जब उनके पास कोई शक्ति होती है और वो शक्ति जब जागृत हो रही होती है उनके पास, तब ये सपने उनको दिखने स्टार्ट हो जाते हैं और यही चीज़ें उनके साथ होनी स्टार्ट हो जाती है। तो अगर आपके साथ भी पूजा और मंत्र जाप करते समय या सिद्धि साधना करते समय ये चीज़ें हो रही हैं या आपके आने वाले समय में हो, तो आप कमेंट करके ज़रूर बता देना। आपके पास यही देवियों की शक्ति है जिनके नाम मैंने आपको बताए हैं। आप प्रतिदिन इनकी पूजा पाठ करते रहो, भोग प्रसाद चढ़ाते रहो, ये तो आपके पास कम से कम एक डेढ़ महीने में ही सिद्ध हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें।